नमस्कार दोस्तों, target with PS Parihar channel में आपका स्वागत है। सुबह की इस वीडियो में ऐसी सूचनाएं होती हैं जो विभिन्न समाचार पत्र पर छाई हुई होती हैं और विद्यार्थियों के लिए आवश्यक होती हैं। तो आइए शुरू करते हैं और देख लेते हैं कि आज के समाचार पत्रों में ऐसी कौन-कौन सी सूचनाएं हैं। तो वीडियो को जल्दी से लाइक कर दें, शेयर कर दें। जिन छात्रों ने चैनल को अभी भी सब्सक्राइब ना किया हो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें ताकि आप लोगों को भी इसी तरीके की ऑथेंटिक अपडेट सबसे पहले मिलती रहे। आगे बढ़ने से पहले एक और सूचना कि अगर आप लोग उत्तर प्रदेश दरोगा भर्ती की तैयारी कर रहे हैं तो चक्षु प्रकाशन की संपूर्ण गाइड आ गई है। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं, इसमें बत्तीस सौ से ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न हैं, सॉल्व पेपर भी हैं और चक्षु प्रकाशन की और भी बहुत सारी पुस्तकें हैं दरोगा भर्ती की। जैसे यहाँ पर देख सकते हैं आप लोग मूल MOOL VIDHI एवं संविधान की यहाँ पर लिखा हुआ है। ऑफलाइन तो ये पुस्तक मिलती ही है सभी कापी किताबों की दुकानों में, और अगर आप लोग ऑनलाइन भी मंगवाना चाहते हैं तो उसकी जो लिंक है वो मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है। चलिए शुरू करते हैं आज की सूचना को। वीडियो को पूरा देखें, कोई भी जो सूचना है वो छूटने ना पाए। पहली सूचना है TGT PGT की। TGT PGT की परीक्षा तिथि को लेकर के विद्यार्थी लगातार मांग कर रहे हैं। विद्यार्थियों की मांग है कि माध्यमिक शिक्षा एवं सेवा चयन बोर्ड जल्द से जल्द TGT PGT की जो ऑफिशियल डेट की जो जानकारी है वो जारी कर दे। इसके लिए विद्यार्थियों ने कई बार ज्ञापन दिया, कई बार मेल किया और कई बार वहां पर जाकर के प्रदर्शन भी किया। इसी के संबंध में आज चयन बोर्ड में एक मीटिंग होनी है। लिखा शिक्षक भर्ती मामले पर आज हो सकती है चयन बोर्ड की बैठक, मंथन हो सकता है कि अभी ऑफिशियल जानकारी न दी जाए, लेकिन इसके बारे में मीटिंग जरूर हो रही है। लिखा माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड की उत्तर प्रदेश की माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड उत्तर प्रदेश की बैठक मंगलवार को होने की उम्मीद है। बैठक होने की लंबे समय से इंतजार किया जा रहा था। अशासकीय सहायता प्राप्त एडेड माध्यमिक कॉलेजों में प्रशिक्षित स्नातक शिक्षक व प्रवक्ता TGT PGT 2021 भर्ती की लिखित परीक्षा की तारीख पर मंथन होगा। ज्ञात हो कि भर्ती के ऑनलाइन आवेदन 20 मई तक लिए जा चुके हैं और उसके बाद कोरोना की दूसरी लहर के कारण कामकाज ठप पड़ा था। संकेत है कि चयन बोर्ड जुलाई के बाद में परीक्षा की तारीखें घोषित कर सकता है। वहीं पर लिखा हुआ है कि इसके अलावा अप्रैल में 2016 टीजीटी के साक्षात्कार चल रहा था, उसी बीच चयन बोर्ड सदस्य व अधिकारियों के संक्रमित होने से इसे यकायक रोकना पड़ा। अब साक्षात्कार की नई तारीखें भी घोषित हो सकती हैं। सामाजिक विज्ञान विषय में सिर्फ छः दिन का इंटरव्यू शेष है। इंटरव्यू तेरह अप्रैल तक चलना था, लेकिन आठ अप्रैल को रोक दिया गया। इसके बाद में अगली सूचना है सीईटी कराने की तैयारी शुरू, एग्जाम कराए जाने का रास्ता साफ। केंद्र सरकार ने हाल ही में कहा था कि अब रेलवे, बैंक और एसएससी की जो प्रारंभिक परीक्षा होती है वह अब उसकी जगह अब संयुक्त एक परीक्षा होगी, कॉमन एलिजिबिलिटी टेस्ट यानी सीईटी होगा। जिस तरीके से उत्तर प्रदेश में यूपी ट्रिपल एस सी का पीईटी हो रहा है, उसी तरीके से केंद्र सरकार में अब सीईटी होगा, उसकी तैयारियां पूरी होगी। यहाँ पर लिखा केंद्र सरकार की ओर से कर्मचारी चयन आयोग, रेलवे भर्ती बोर्ड, बैंकिंग क्षेत्र में नौकरी में भर्ती के लिए संयुक्त पात्रता परीक्षा सीईटी कराने की तैयारी शुरू हो गई है। सरकार की ओर से भर्ती परीक्षा के आयोजन के लिए नेशनल रिक्रूटमेंट एजेंसी एनआरए के गठन के साथ में इसके लिए सचिव सह परीक्षा नियंत्रक की नियुक्ति कर दी गई है। केंद्र सरकार की ओर से उड़ीसा कैडर के उन्नीस सौ संतानवे बैच के आईएएस संजीव कुमार मिश्र को एनआरए का सचिव एवं परीक्षा नियंत्रक नियुक्त किया गया है। पहले सीईटी कराने की योजना 2 सितंबर 2021 में थी, लेकिन अब इसमें देरी हो सकती है कोरोना की वजह से। लिखा हुआ है कि सीईटी शुरू होने के बाद में एसएससी को तीन बड़ी परीक्षाओं combined graduate level, combined higher secondary level, multitasking staff से पहले चरण की जो परीक्षा टीयर वन होती है उससे मुक्ति मिल जाएगी और इससे लाखों परीक्षार्थियों को भी बार बार एक स्तर की परीक्षा के लिए देश के एक कोने से दूसरे कोने तक यात्रा करने और खर्च से राहत मिलेगी। अगली सूचना है, खाली पदों पर नियुक्ति को लेकर के बेसिक शिक्षा परिषद का घेराव किया है विद्यार्थियों ने। उनहत्तर हजार सहायक अध्यापक भर्ती में खाली पदों को भरे जाने की मांग को लेकर के सोमवार को बड़ी संख्या में शिक्षक भर्ती के अभ्यर्थियों ने सचिव उत्तर प्रदेश बेसिक शिक्षा परिषद पर धरना प्रदर्शन किया। अभ्यर्थियों का कहना था कि उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती में लगभग छह हजार पद खाली हैं। प्रदेश के बेसिक शिक्षा मंत्री ने तेईस मार्च को इन खाली पदों को एक महीने में भरने का आश्वासन दिया था, लेकिन एक महीने का आश्वासन अब तीन महीने बीत गया। अभी तक प्रदेश सरकार की ओर से इस बारे में कोई भी पहल नहीं की। अभ्यर्थियों का कहना था कि बेसिक शिक्षा की ओर से अभी तक खाली पदों का आंकड़ा तक तैयार नहीं किया जा सका है। परिषद की ओर से आंकड़ा तैयार करने के साथ साथ काउंसलिंग का कार्यक्रम जारी करना चाहिए। घेराव कर रहे अभ्यर्थियों का कहना था कि मुख्यमंत्री एवं बेसिक शिक्षा मंत्री के निर्देश के बाद भी अधिकारी पूरे मामले में हीलावाली कर रहे हैं। प्रदर्शन कर रहे अभ्यर्थियों का कहना था कि जब तक काउंसलिंग का कार्यक्रम जारी नहीं होता वह बेसिक शिक्षा परिषद कार्यालय से नहीं हटेंगे। वहीं पर नीचे कुछ तस्वीरें हैं, ये विद्यार्थी हैं युवा मंच के, और ये जो तस्वीरें हैं ये लोक सेवा आयोग की हैं। इन विद्यार्थियों की lt grade शिक्षक भर्ती में जो अपात्र हैं उनको बाहर करके पात्रों को चयन सूची में शामिल किया जाए, ये मांग की गई है। ये मांग है हिंदी विषय के विद्यार्थियों की। अगली सूचना है जूनियर असिस्टेंट भर्ती की। लिखा कनिष्ठ सहायक व ऑपरेटर की टाइपिंग परीक्षा की तिथि तय। यूपी ट्रिपल एस से लगातार अब नोटिस आनी शुरू हो गई है। लिखा है उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग ने कनिष्ठ सहायक और कंप्यूटर ऑपरेटर के रिक्त पदों पर चयन के लिए आयोजित की गई लिखित परीक्षाओं के आधार पर योग्य पाए गए अभ्यर्थियों के लिए टाइपिंग परीक्षाओं की तारीखें घोषित कर दी हैं। कनिष्ठ सहायकों के लिए टाइपिंग तेईस से अट्ठाईस जुलाई, तेईस जून से अट्ठाईस जुलाई तक और कंप्यूटर ऑपरेटरों के लिए इक्कीस जून को टाइपिंग होगी। और अगले महीने यूपी ट्रिपल एस सी का परीक्षा कैलेंडर भी जारी हो सकता है। जो जानकारी मिली है कि यूपी ट्रिपल एस सी ने परीक्षा पर काम करना शुरू कर दिया है और उसकी कोशिश है कि अगस्त के महीने से ही जो परीक्षाएं वो शुरू हो जाएं। अगली सूचना JEE MAINS की है। 25 जुलाई के आसपास होती हो सकती है JEE MAINS. लिखा छात्रों की निगाहें जेईई यानी ज्वाइंट एंट्रेंस एग्जाम मेन और NEET national eligibility cum entrance test पर टिकी है। फिलहाल इन परीक्षाओं के आयोजन की जो योजना बनाई गई है उनमें JEE MAINS की रद्द की गई तीसरे सत्र की परीक्षा अब 25 जुलाई के आसपास हो सकती है। वहीं चौथे सत्र की परीक्षा 15 अगस्त के पहले कराने की तैयारी। JEE MAINS वह परीक्षा होती है जिसके द्वारा विद्यार्थी देश के जो महत्वपूर्ण संस्थान हैं, जितने भी एन आई टीज़ हैं और आई I T हैं, वहाँ पर बीटेक में एडमिशन लेते हैं।
JEE MAINS जो होती है वो प्रारंभिक परीक्षा होती है, इसको विद्यार्थी पास कर लेते हैं तो उसके बाद जेई एडवांस देते हैं। लिखा है शिक्षा मंत्रालय से जुड़े सूत्रों के अनुसार जेईई मेन और नीट कराने की योजना बन चुकी है। पीएमओ में प्रेजेंटेशन भी हो चुका है। संक्रमण में थोड़ी और गिरावट आते ही इसका ऐलान कर दिया जाएगा। अगले हफ्ते तक ऐलान हो सकता है। और इस बीच नीट को लेकर के भी एनटीए ने पूरा खाका खींचा है और इसमें पहले से घोषित 1 अगस्त की तारीख को थोड़ा सा आगे बढ़ाया जा सकता है। अगली सूचना उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की एक भर्ती की है। 2017 में भर्ती निकली थी स्टाफ नर्स की, उसको रद्द कर दिया गया और अभी जो परीक्षा कैलेंडर जारी हुआ है उसमें घोषित हुई है ये परीक्षा स्टाफ नर्स की। ये देखिए यहाँ पर लिखा स्टाफ नर्स 2021 विद्यार्थी अब इस भर्ती में आवेदन करेंगे तो जो 2017 के विद्यार्थी हैं वो ओवर एज हो जाएंगे, वो बाहर हो जाएंगे। उसी के बारे में ये सूचना है। लिखा उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग प्रतियोगियों को रोजगार देने के लिए लगातार भर्तियां निकाल रहा है। इसके तहत संशोधित परीक्षा कैलेंडर में स्टाफ नर्स पुरुष महिला परीक्षा 2021 की भर्ती भी शामिल कर दी गई है, लेकिन दिक्कतें खत्म नहीं हो रही हैं। जब आयु सीमा का मामला पेंच फंस रहा है, जिन जिन्होंने 2017 में निकली स्टाफ नर्स भर्ती में आवेदन किया था उनमें सैकड़ों ऐसे भी अभ्यर्थी हैं जो आयु सीमा पार कर चुके हैं। ये अभ्यर्थी अब आयोग से आयु सीमा में छूट देने की मांग कर रहे हैं। यूपीपीएससी ने चिकित्सा स्वास्थ्य एवं सेवा तथा चिकित्सा विभाग व प्रशिक्षण की सम्मिलित भर्ती का विज्ञापन 12 जनवरी 2017 को जारी किया था। स्टाफ नर्स पुरुष 448 पद की भर्ती के लिए 10,000 से अधिक आवेदन हुए थे। भर्ती प्रक्रिया में नियम पालन न होने का हवाला देकर कुछ प्रतियोगियों ने इलाहाबाद हाईकोर्ट की लखनऊ खंडपीठ में याचिका दाखिल कर दी थी। कोर्ट ने याचिका की सुनवाई के बाद में आयोग को विज्ञापन निरस्त करने का आदेश दिया था। अगली सूचना एसएससी को लेकर के लिखा कोरोना से लगातार दूसरे साल हताश हुए एसएससी के अभ्यर्थी 2019 की पिछड़ी परीक्षाओं के साथ में 2020 की परीक्षाएं भी पूरी नहीं हो सकी हैं। ठप पड़ी परीक्षाएं जुलाई से शुरू करने की तैयारी। एसएससी का हाल भी आजकल यूपी ट्रिपल एससी की तरह बहुत सारी ऐसी परीक्षाएं जो अभी तक लंबित हैं। लिखा है संयुक्त हायर सेकेंडरी लेवल 2020 की टीयर वन की परीक्षा अप्रैल में शुरू होने के बाद में स्थगित कर दी गई थी। संयुक्त स्नातक लेवल 2020 सीजीएल की टीयर वन परीक्षा जो 29 मई को होनी थी जून में, तो 29 मई से जून तक होनी थी, वो भी स्थगित कर दी गई थी। दिल्ली पुलिस में सब इंस्पेक्टर की भर्ती दूसरे चरण की परीक्षा वो भी स्थगित कर दी गई थी और मल्टीटास्किंग स्टाफ की जो भर्ती थी 1 से 12 जुलाई के बाद प्रस्तावित थी। तो बहुत सारी ऐसी परीक्षाएं थी जो स्थगित कर दी गई कर दी गई थी या स्थगित होने वाली हैं। स्टेनोग्राफर ग्रेड सी ग्रेड डी की जो भर्ती हुई थी उसकी भी परीक्षा तिथि अभी तक घोषित नहीं की गई है। और ये देखिए यहाँ पर भ्रष्टाचार के बारे में भी लिखा हुआ है कि पहले पेपर आउट होने के बाद बाद में कोरोना के कारण परीक्षाओं में हो गई देर। लिखा हुआ है कि सूत्रों की माने, यहाँ पर देखिए लिखा है सूत्रों की माने तो अब कोरोना संक्रमण का असर कम होने के बाद आयोग अपनी ठप पड़ी सीजीएल 2020 सीजीएल यहाँ पर 2020 की जो परीक्षाएं वो जुलाई से शुरू करने की तैयारी में है। एसएससी की ओर से अप्रैल में सीएचएसएल 2020 की परीक्षा स्थगित कर दी गई थी, जबकि सीजीएल 2020 टीयर वन की परीक्षा भी 29 मई से 7 जून के बीच होनी थी, उसे भी स्थगित कर दिया गया था। तो अब इन परीक्षाओं का ऐलान बहुत जल्द हो सकता है। ए के टी यू पचास बहुविकल्पी सवालों का देना होगा जवाब। अब्दुल कलाम टेक्निकल यूनिवर्सिटी की B Tech, B pharma, B arch आदि कोर्सों की फाइनल ईयर की सेमेस्टर परीक्षा 20 जुलाई से 7 अगस्त तक प्रस्तावित की गई है। शासन द्वारा जहां समान विश्वविद्यालय में फाइनल ईयर को छोड़कर के अन्य वर्ग के विद्यार्थियों को प्रमोट करने का निर्णय लिया है, वहीं तकनीकी शिक्षण संस्थानों में सभी वर्ष की ऑनलाइन मोड में परीक्षा कराने का निर्णय लिया है। इसी क्रम में ए के टी यू ने अपने, अभी अपने यहाँ फाइनल ईयर की परीक्षा का प्रस्तावित कार्यक्रम जारी किया। बात कर लेते हैं उत्तर प्रदेश दरोगा भर्ती की। उत्तर प्रदेश दरोगा भर्ती की आज सुनवाई होनी है, काउंटर लगना। जो मुख्य जो मुख्य याचिका थी और जो बहुत सारी संयुक्त याचिकाएं उसमें संयुक्त कर दी गई हैं, बहुत सारी याचिकाएं, इनकी आज सम्मिलित सुनवाई होगी। जो भी अपडेट होगी आज आप, आप आपको शाम को दे दी जाएगी। लेकिन एक और जो याचिका थी जिसकी कल सुनवाई होनी थी दो दो सौ चौंसठ की, तो उसका आर्डर आ गया है। उसमें भी पहले की तरह ही याची लाभ दिया गया, चूँकि वो उसी से संबंधित थी। उसके बाद में एक और याचिका है 721 अभ्यर्थियों की है, उसकी भी आज सुनवाई होगी, उसमें भी याची लाभ आज मिल जाएगा जहां तक। और जो मुख्य याचिका है, यही सब याचिकाएं जिसमें याची लाभ मिल रहा है। अभी ये अंतरिम आर्डर, अंतरिम आर्डर है, ये फाइनल आर्डर नहीं है। इसमें अभी तो विद्यार्थियों को राहत दे दी गई है, लेकिन अभी इसमें सुनवाई जारी है। विद्यार्थियों को केवल फॉर्म भरने दिया जा रहा है बस, इसके अलावा कुछ नहीं। और जब फाइनल सुनवाई हो जाएगी उसके बाद में फाइनल आर्डर आएगा, तब ये देखना होगा कि जनरल आर्डर आता है कि क्या आता है। और ज़्यादा उम्मीद है कि जनरल आर्डर आना चाहिए और फाइनल आर्डर आने में अभी थोड़ा सा समय भी लग सकता है। लखनऊ विश्वविद्यालय की पीएचडी प्रवेश परीक्षा 15 जुलाई के बाद हो सकती है। उत्तर प्रदेश बोर्ड के जो विद्यार्थी हैं वो आज से कर सकेंगे अपने नाम में सुधार। और वहीं सीबीएसई से पूर्व आ सकता है यूपी बोर्ड का परिणाम। कार्य तेज हो गया है। लिखा यूपी बोर्ड के इंटरमीडिएट व हाई स्कूल परीक्षाओं के रिजल्ट का फार्मूला अगले दो तीन दिन में निर्धारित हो जाएगा और जल्दी ही मुख्यमंत्री के बैठक के बाद में फार्मूला जारी कर दिया जाएगा। यदि इस हफ्ते फार्मूला जारी हो गया तो यूपी बोर्ड सीबीएसई के पहले ही रिजल्ट जारी कर देगा। सीबीएसई का रिजल्ट जुलाई के दूसरे पखवाड़े तक आ जाएगा। और उप मुख्यमंत्री डॉक्टर दिनेश शर्मा ने कहा कि हम जल्दी फार्मूला जारी कर देंगे, हमारा पैटर्न अलग है, इसलिए हम सीबीएसई के फार्मूले के इंतजार नहीं करेंगे। टीजीटी की कुछ और भी सूचना है कि नई भर्ती से पहले टीजीटी बायो की परीक्षा यहाँ पर लिखा हुआ है। उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड प्रशिक्षित स्नातक टीजीटी और प्रवक्ता पीजीटी 2021 की परीक्षा कराने से पहले टीजीटी बायो 2016 की लिखित परीक्षा कराने की तैयारी में मंगलवार शाम चार बजे अध्यक्ष वीरेश कुमार की अध्यक्षता में चयन बोर्ड की साल भर में पहली बार होने जा रही ऑफलाइन बैठक में इस पर मुहर लगने की संभावना है। इसी के साथ TGT PGT 2021 के 15,508 पदों पर लिखित परीक्षा की तारीख भी तय होने की उम्मीद है। इसके लिए 14 लाख अभ्यर्थियों ने ऑनलाइन आवेदन किया है और अब परीक्षा की तिथि घोषित करने का दबाव बढ़ रहा है। सुप्रीम कोर्ट ने 30 जून तक भर्ती पूरा करने का आदेश दिया था। कोरोना संकट संक्रमण बढ़ने के कारण पहले काफ़ी देर हो चुकी है। ऐसे में अब चयन बोर्ड जल्द ही परीक्षा पूरी करनी होगी। इसके लिए टीजीटी सामाजिक विज्ञान 2016 के पाँच दिन के बच्चे साक्षात्कार भी जल्द करवाने होंगे और प्रवक्ता हिंदी का कॉलेज आवंटन भी जल्द करने पर चर्चा हो सकती है। लिखा टीजीटी बायो के सड़सठ हज़ार अभ्यर्थियों को इंतजार। टीजीटी जीव विज्ञान 2016 के 304 पदों के लिए सड़सठ हज़ार से अधिक अभ्यर्थियों ने आवेदन किया था, लेकिन चयन बोर्ड ने 12 जुलाई 2018 को चयन प्रक्रिया निरस्त कर दी थी। इसके खिलाफ अभ्यर्थियों ने हाईकोर्ट में याचिका दाखिल की थी और उसी के बारे में बहुत सारी जानकारियां यहाँ पर लिखी हुई। पूरा वीडियो सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।